Hey guys, once again welcome back to my channel. मैं हूं अंजना और आज की जो हॉल होने वाली है वो है Indya Haul. और Indya Haul बहुत कम हो पाती है क्योंकि इंडिया के जो प्रोडक्ट्स हैं बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं और इतनी हाई प्राइस पे कोई भी प्रोडक्ट को बाय करना पसंद नहीं करता है। जब भी इंडिया पर सेल आती है तभी हॉल वीडियोस आती हैं। सो इनके जो प्रोडक्ट्स हैं नो डाउट एक्सपेंसिव काफ़ी होते हैं, जो कि हर किसी के लिए कंफर्टेबल नहीं होता है। लेकिन जब इंडिया पर सेल आए और हॉल ना आए और शॉपिंग ना हो, ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि इंडिया के जो प्रोडक्ट्स हैं बहुत अच्छे होते हैं। तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं इंडिया के जो प्रोडक्ट्स हैं वो। जब भी सेल आती है मैं इंडिया के प्रोडक्ट्स बाय कर लेती हूँ। अभी इंडिया की साड़ी की भी हॉल आने वाली है, बहुत ही अच्छी अच्छी साड़ी मैंने बाय की हुई है। सो आज के हॉल में जो प्रोडक्ट्स को मैंने ऐड किया है ये सारी मिक्स प्रोडक्ट्स है, किसी एक कैटेगरी से मैंने नहीं बाय किया है प्रोडक्ट्स को। सो इसमें आपको ड्रेस भी मिल जाएगा, पैंट भी मिल जाएगा और Palazzo saree भी मिल जाएगी और कुर्ती भी मिल जाएगी। इस तरह की मैंने कुछ प्रोडक्ट्स चूज़ किए हैं। तो आज के हॉल के जो प्रोडक्ट्स हैं इसे आप घर में भी यूज़ कर सकते हैं, डेली वेयर में। अगर आप बाहर जाने वाले हो तो भी आप यूज़ कर सकते हो और अगर पार्टी के लिए कुछ अलग सा चाहिए तो उसके लिए भी मैंने प्रोडक्ट्स को चूज़ किया है और वो है Palazzo saree. तो Palazzo saree मैंने पहले कभी ट्राई नहीं किया, तो मैंने सोचा फर्स्ट टाइम मैं इसे ट्राई करके देखती हूँ किस तरह की लगती है। ट्राई ऑन करूँगी तो समझ में आएगा कि ये मैं वेयर कर भी पाऊँगी या नहीं, ऐसे ट्राई ऑन तक ही रहेगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं हॉल को और देखते हैं सारे प्रोडक्ट्स। तो जो फर्स्ट है गाइस, बहुत ही ब्यूटीफुल सी येलो कलर है और येलो कलर तो बहुत ही अच्छी लगती है। इस तरह की येलो कलर की ड्रेस रिसीव हुई है और इसके ऊपर जो प्रिंट है ये इस तरह की बंधेज वाली प्रिंट है, आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छी सी येलो कलर के ऊपर आपको इस तरह की वाइट और लाइट ग्रे कलर से मिल जाती है बंधेज वाली प्रिंट। पूरी कुर्ती में आपको ये वाली प्रिंट मिलती है, ठीक है। आगे देखते हैं कुर्ती की डिटेलिंग। तो ये एक ड्रेस टाइप की है। एक्चुअली मुझे लग रहा था ये आ, कुर्ती सी है, बट इसकी जो लुक है ना थोड़ी सी डिफरेंट है। तो यहाँ पर आपको इस तरह की कॉलर मिल जाती है और नीचे तक आपको इस तरह के बटन्स मिल जाते हैं और सारे के सारे ओपनेबल है। बटन की जो कलर है येलो कलर है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको इस तरह की स्लीव्स मिल जाती है, ये बलून वाली। इसकी जो लेंथ होगी थ्री फोर्थ के आसपास होगी। इस तरह की स्लीव्स आपको प्रोवाइड की जाती है और यहाँ पर प्लीट्स मिलती है बहुत ही बारीक वाली। इसके नीचे की तरफ आप आते हैं तो यहाँ पर आपको फ्रिल वाली पैटर्न मिल जाती है। इस तरह से वन टू थ्री इस तरह से आपको फ्रिल वाली पैटर्न मिल जाती है, ठीक है। काफ़ी अच्छी लग रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लेयर वाली आपको पैटर्न मिलती है जो फ्रिल की पैटर्न है। बैक साइड आप देख सकते हैं इस तरह की आपको प्लीट्स मिल जाती है। इसकी जो लेंथ होगी मुझे लगता है काफ तक होगी या फिर एंकल तक आएगी। बहुत ज़्यादा लंबी तो नहीं है लेकिन ड्रेस है तो शायद ये एंकल तक आ जाए। और यहाँ पर आपको इस तरह की पॉकेट भी प्रोवाइड की गई है। इस तरह से यहाँ पर पॉकेट आपको प्रोवाइड की जाती है।
एक तरफ है, दोनों तरफ देख लूँ, दोनों तरफ आपको मिलती है पॉकेट, ठीक है। और इसके अंदर आपको लाइनिंग भी प्रोवाइड की गई है। मैं लाइनिंग की जो फैब्रिक है वो देख लूँ तो यहाँ पर आपको सैंटून वाली फैब्रिक मिलती है लाइनिंग की, देख सकते हैं। तो सैंटून की जो फैब्रिक है इसकी वजह से इस कुर्ती में थोड़ी अच्छी सी शाइन आ रही है, लुक काफ़ी अच्छी सी लग रही है। बहुत ही हल्के फुल्के से अगर आप मूड में हो, कहीं कुछ ज़्यादा नहीं वेयर करके जाना हो, थोड़ी सी आप गर्मी से बचना चाहते हो तो आप इस तरह की ड्रेस को चूज़ कर सकते हैं। हालांकि इसकी जो फैब्रिक है यह शिफॉन जॉर्जेट टाइप की है और गर्मी लगने वाली नहीं है। इंडिया की प्रोडक्ट है तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी होगी। इंडिया के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसकी फैब्रिक काफ़ी अच्छी होती है। इस वेदर में भी वेयर कर सकते हो, ज़्यादा परेशान नहीं होगे आप क्योंकि क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं लगने वाली है। मुझे ये काफ़ी अच्छी लगी, अगर आपको पसंद आता है तो आप बाय कर सकते हैं। एंड जो सेकंड है गाइज, ये एक प्लाजो है। ये इस तरह की प्लाजो है, आपको घर में अगर रहना है होल डे के लिए, अगर वेयर करने के लिए कुछ कंफर्टेबल चाहिए तो आप इसे चूज़ कर सकते हैं। और इसकी जो लेंथ है काफ़ी अच्छी है, हाई वेस्ट प्लाजो है तो आप इसके ऊपर क्रॉप टॉप वेयर कर सकते हो। क्रॉप टॉप के साथ में ये काफ़ी अच्छी लगने वाली है, मुझे ये काफ़ी अच्छी लगी। और इसकी जो फैब्रिक है रेयॉन है, जो कि समर और ह्यूमिडिटी के लिए बहुत ही सही होती है। तो इस तरह की आपको ये प्लाजो मिलती है। फ्रंट में आपको बेल्ट मिलती है, बैक साइड में आपको इलास्टिक मिल जाती है। हाई वेस्ट की ये प्लाजो है और आप देख सकते हैं यहाँ से आपको फ्रिल वाली मिलती है ये प्लाजो, जस्ट लाइक शरारा जो होता है उस तरह से आपको ये शरारा के पैटर्न वाली मिल जाती है। यहाँ पर बारीक वाली आपको प्लीट्स मिल जाती है और नीचे की तरफ भी आपको इस तरह की प्लीट्स वाली डिटेलिंग मिल जाती है। तो ये प्लाजो और शरारा दोनों की जो मिक्स होती है उस तरह की है। बहुत अच्छी सी, बहुत ही कंफर्टेबल सी ये प्लाजो है। अगर आपको पसंद आता है तो आप बाय कर सकते हैं। लेंथ इसकी काफ़ी ज़्यादा है, जो शॉर्ट हाइटेड है उनको इसे ऑल्टर करवाना पड़ेगा, बट बहुत ही अच्छी सी ये प्लाजो है गाइज। देख सकते हैं आप ब्लू के ऊपर कितनी ब्यूटीफुल सी पिंक और वाइट की आपको प्रिंट प्रोवाइड की गई है। काफ़ी खूबसूरत सी प्रिंट है और पूरे प्लाजो में आपको इस तरह की ही प्रिंट मिल जाती है। अगर आपको पसंद आता है तो आप बाय कर सकते हैं। और जो नेक्स्ट है गाइज, ये है एक यूनिक प्रोडक्ट जो कि मैंने ट्राई किया है फर्स्ट टाइम। देखती हूँ किस तरह का लगता है, मैं वेयर कर पाती हूँ या नहीं कर पाती हूँ। तो ये है Palazzo saree जो होती है ना उस तरह की है। तो इस तरह की प्लाजो आपको मिल जाती है फ्रंट में बेल्ट के साथ में। और मुझे तो लगता है ये वाली बहुत ज़्यादा लूज़ होगी मुझे, क्योंकि मेरी वेस्ट थोड़ी सी कम है। सो फ्रंट में आपको बेल्ट मिलती है, बैक साइड में आपको इस तरह की मिल जाती है इलास्टिक, और साइड में इस तरह से आपको हुक के साथ में जिप भी प्रोवाइड की गई है, ठीक है, इस तरह की मिलती है। और जो प्लाजो की जो लेंथ है ये अच्छी खासी लेंथ है। प्लाजो के अंदर आपको इस तरह की लाइनिंग प्रोवाइड की गई है सैटिन की। इसके ऊपर जो ये फैब्रिक है ये जॉर्जेट शिफॉन की जो फैब्रिक होती है वही वाली फैब्रिक है, ठीक है। और प्लाजो में आपको इस जगह से मिल जाती है पल्लू, ठीक है। ये साइड से आप देख सकते हैं, यहाँ से आपको ये पल्लू मिलती है और यहाँ पर इस तरह से स्टिच की हुई है, ठीक है।
इस तरह की पल्लू प्रोवाइड की गई है। वेयर करने के बाद पता चलेगा किस तरह का लगता है ये। मुझे थोड़ी सी डिफरेंट लगी तो मैंने सोचा इसे ट्राई करना चाहिए, क्योंकि आजकल काफ़ी ज़्यादा ये ट्रेंड में है, तो एक बार ट्राई करके देखती हूँ कैसा लगता है। बट थोड़े बहुत एक्सपेरिमेंट करते रहना चाहिए लाइफ में। सो ये सोच के मैंने ले लिया। अब इसे मैं ट्राई ऑन करूँगी तब समझ में आएगा ये वेयर करने लायक है भी या नहीं, ठीक है। तो जो भी इसकी प्राइस होगी मैं मेंशन कर दूँगी। प्राइस किसी की आती है आपको पता है, मैं प्राइस भूल जाती हूँ, तो जो भी प्राइस होगी मैं मेंशन कर दूँगी। और अगले प्रोडक्ट की तरफ चलते हैं। तो ये है एक कुर्ती, हाँ कुर्ती है। पता है बिल्कुल भूल जाती हूँ कि मैंने मंगवाया भी क्या था, बिल्कुल याद नहीं रहता है। सो ये मुझे काफ़ी अच्छी लगी क्योंकि ये जो है ना इस वाले वेदर के लिए परफेक्ट सी ड्रेस है। और इस तरह के ड्रेस को वेयर करने के बाद आप इतने कंफर्टेबल फील करोगे। ये वाली जो ह्यूमिड है ना, इसमें इस तरह के कपड़े बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है, बदन में कपड़े चिपकने लगते हैं ना, तो ऐसी खुली खुली ही ड्रेस अच्छी लगती है। सो ये वाली ड्रेस और इसकी जो कलर कॉम्बिनेशन है आप देख सकते हो कितनी प्यारी सी कलर कॉम्बिनेशन है। ब्लू के साथ में आपको बहुत ही प्यारी सी ग्रीन की कॉम्बिनेशन मिल जाती है, ठीक है। और इंडिया में इस तरह के जो प्रिंट है ना बहुत ज़्यादा आपको मिल जाएंगे। सो देख सकते हैं इस तरह की नेक मिलती है। जैसे आप चाहें तो आप यहाँ पर आप ऊपर करके वेयर कर सकते हो, और अगर आपको ऑफ शोल्डर की तरफ वेयर करना है तो आप इसे नीचे की तरफ करके वेयर कर सकते हो। सो जैसे आप चाहें इसे स्टाइल कर सकते हो। तो इस तरह की नेक प्रोवाइड की गई है। नेक में आपको इलास्टिक मिल जाती है, ठीक है। फ्रंट में आपको इस तरह की पैटर्न मिल जाती है। यहाँ पर इस तरह की बॉर्डर मिलती है और सेंटर में आपको इस तरह से वुडन बटन्स मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको इस तरह से लेस प्रोवाइड की गई है। आप इससे अपने वेस्ट को एडजस्ट कर सकते हो, लूज़ या टाइट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि साइज़ की प्रॉब्लम हो जाती है। और मुझे इस तरह की जो पैटर्न है काफ़ी अच्छी लगती है वेस्ट पे जो टाई करने के लिए दिया होता है। सो आप देख सकते हैं वेस्ट के नीचे से आपको ये वाली बटन पूरी कुर्ती में मिल जाती है, ठीक है। पूरी कुर्ती में ये वुडन बटन मिल जाती है और सेंटर में आपको ये जो योक के ऊपर प्रिंट है यही वाली प्रिंट मिलती है, ठीक है। ये वाली जो प्रिंट है ये पूरी कुर्ती में सेंटर में मिल जाती है और साइड में आपको इस तरह की मिलती है स्ट्राइप्स वाली जो पैटर्न है ये, ठीक है। और यहाँ पर भी आपको ये लेयर वाली पैटर्न प्रोवाइड की गई है इस तरह से, first layer and second layer, ठीक है। मुझे ये वाली पैटर्न काफ़ी अच्छी लगती है, जो लेयर में होती है ना काफ़ी अच्छी लगती है। सो, इस तरह के ड्रेस को वेयर करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। वेयर करो तो अपने आप में काफ़ी अच्छा लगता है। सो, देख सकते हैं दोनों तरफ से आपको इस तरह की डिटेलिंग मिल जाती है, ठीक है। सेंटर में थोड़ा सा डिफरेंट पैटर्न मिलता है और दोनों तरफ आपको स्ट्राइप्स वाली फैब्रिक मिल जाती है। यहाँ पर आपको इस तरह की स्लीव्स प्रोवाइड की जाती है और ये मुझे लगता है एल्बो तक आएगी और यहाँ पर बहुत ही हल्की सी इलास्टिक आपको मिल जाती है, तो ये ज़्यादा आपको हर्ट नहीं करेगी। बैक साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको वही प्रिंट मिलती है जो ऊपर की तरफ है।
और वेस्ट के नीचे आपको इस तरह की स्ट्राइप्स वाली पैटर्न मिल जाती है। फिरोजी और लाइट ग्रीन की बहुत ही अच्छी सी कॉम्बिनेशन लग रही है। पसंद आता है तो आप ले सकते हैं। इसकी जो फैब्रिक है रेयॉन है और इसकी जो लेंथ होगी फुल लेंथ होगी, काफ़ी अच्छी लग रही है इसकी लेंथ। तो फैब्रिक वाइज काफ़ी अच्छी है, बहुत ही कंफर्टेबल सी है। अगर आपको ह्यूमिड में कुछ कंफर्टेबल चाहिए तो डेफिनेटली आप इसके साथ जा सकते हैं। जो भी इसकी प्राइस होगी मैं मेंशन कर दूंगी। जो लास्ट है गाइज, ये एक पैंट है और मैंने कोशिश किया हर चीज़ को ऐड कर लूँ, लेकिन एक हॉल में इतनी सारी चीज़ें ऐड नहीं होती है। फिर भी मैंने ऐड कर लिया कुछ हद तक। सारे के सारे जो प्रोडक्ट्स हैं सब एक दूसरे से बिल्कुल अलग है, तो थोड़ा सा डिफरेंट आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर इस तरह की बेस पैंट रिसीव होती है, आप देख सकते हैं। ये जो पैंट है इसकी जो कलर है इस तरह की है कि आप इस पैंट को सारी कुर्ती के साथ आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये वाली जो कलर है ना किसी भी कलर के साथ चलती है। और अगर आपके पास ये वाली कलर नहीं है तो आपको डेफिनेटली लेकर रख लेना चाहिए, क्योंकि इसकी जो क्वालिटी है ना गाइस बहुत अच्छी है। इसकी जो फैब्रिक है काफ़ी अच्छी है और थोड़ी सी शाइन भी है इस फैब्रिक में। तो आप अगर चंदेरी वगैरह के साथ भी अगर आप इसे वेयर करोगे तो ये वाली पैंट इजीली जाएगी। तो इंडिया की जो प्रोडक्ट है इसकी खासियत है, इनकी जो क्वालिटी होती है काफ़ी अच्छी होती है। सो मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर इस तरह की इलास्टिक मिल जाती है। बहुत ही बड़ी साइज़ की ये पैंट रिसीव हुई है। इंडिया के प्रोडक्ट्स अगर आप बाय करते हो ना तो आप अपने यूजुअल साइज़ से एक साइज़ छोटी ऑर्डर किया करो, क्योंकि इनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं ना काफ़ी बड़े होते हैं। तो अगर आपको एल आता है तो आप एम लिया करो। यहाँ पर आपको इस तरह की बेल्ट मिलती है, बैक साइड में आपको मिल जाती है इलास्टिक और साइड में यहाँ पर आपको हुक के साथ में इस तरह की हुक मिलती है और यहाँ पर जिप भी प्रोवाइड की जाती है। ठीक है, जो बेस कलर है बिल्कुल डिफरेंट सी कलर है, डार्क नहीं है, बिल्कुल लाइट शेड की है। सो इसकी लुक काफ़ी अच्छी लग रही है और ये वाली कलर हमेशा आपको नहीं मिलेगी। ऑनलाइन आपको बेस कलर बहुत सारे मिल जाएंगे, golden pant बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन ये वाली जो कलर है ना बिल्कुल नहीं मिलती है। तो मुझे ये कलर काफ़ी डिफरेंट सी लगी, इसलिए मेरे तरफ से तो ये मस्ट बाय प्रोडक्ट है गाइज। इसकी जो शेप है आप देख सकते हैं इस तरह की शेप है, नीचे आकर ये थोड़ी सी नैरो है और ऊपर से खुली हुई है, तो आप वेयर करोगे तो कंफर्टेबल रहोगे। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर इस तरह की गोटे पत्ती की डिटेलिंग मिल जाती है। इसके अंदर की तरफ आपको इस तरह की सेटिन की मिल जाती है लाइनिंग, और यहाँ पर आपको दोनों तरफ पॉकेट भी प्रोवाइड की गई है, इस तरफ भी पॉकेट है और इधर भी पॉकेट है। ठीक है, तो कुल मिलाकर काफ़ी अच्छी सी प्रोडक्ट है। अगर आपको पसंद आता है तो आप बाय कर सकते हैं। आने वाले वेडिंग सीजन में बहुत काम आने वाला है। जो भी इसकी प्राइस होगी मैं मेंशन कर दूंगी। सो गाइज ये थी आज की हॉल। होप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको टाइमली मेरे वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलती रहे। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।